Hi guys, welcome back to my channel Bharat Budgies Lovebird. तो कैसे हो सारे? उम्मीद है कि ठीक ठाक होंगे, आपके बस ठीक होंगे। आप भाइयों के दुआ से मैं भी ठीक हूँ, मेरे बस ही ठीक है। तो गाइस आपका भाई भारत एक बार फिर हाजिर है एक नई टॉपिक के साथ, एक नई वीडियो के साथ। तो गाइस आप सभी को पता है कि फ़िलहाल जो है वो सर्दी का मौसम चल रहा है, दिसंबर नवंबर नवंबर चल रहा है, आधा नवंबर ख़त्म हो चुका है। तो बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर हैं, बहुत सारे मेरे मित्र दोस्त हैं, उन्होंने मेरे को कमेंट्स किया था यूट्यूब से भी और व्हाट्सएप पे भी कमेंट्स किया था कि भाई सर्दियाँ स्टार्ट हो गई है तो आप प्लीज़ हमें बताएँ कि जो Budgies को हम जो डाइट होती है सर्दियों में हम क्या डाइट दें, आ, क्या सॉफ्ट फूड दें, क्या खाने में क्या देना चाहिए, क्या नहीं देना चाहिए। तो उसके बारे में आप एक डिटेल में तो एक वीडियो बना दीजिए तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। तो इसलिए मैंने सोचा है कि एक अच्छी सी वीडियो बना के फुल डिटेल में बना के आपको वीडियो आ, बना देता हूँ, जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा उससे बेनिफिट होगा। ठीक है, बहुत सारे लोग गलती करते हैं कि जो चीज़ उनको नहीं देना चाहिए वो दे देते हैं Budgies को, फिर क्या करते हैं उसका खामियाजा उनको और उनके बस को भुगतना पड़ता है। ठीक है, बस बीमार हो जाते हैं, मरना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ऐसी कुछ गलतियाँ गलतियाँ हैं जो जिसके बारे में हम वीडियो में डिटेल में बात करेंगे, क्या क्या देना है सब सब चीज़। हाँ गाइज, एक बात और है कि जो ये मैं डिटेल बताऊंगा ये मैंने मंडे से लेके संडे तक, ठीक है, पूरा वीक का मैं आपको बता के चलूँगा कि आपको क्या देना है क्या नहीं देना है। ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना है और अगर तक और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमें भी थोड़ा मोटिवेशन मिले। और अगर आपने बेल आइकन नहीं दबाया हो तो बेल आइकन ज़रूर दबा दें, क्योंकि बेल आइकन से क्या होता है कि हम कोई भी वीडियो डालते हैं फ्यूचर में, उसका जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास पहुंच सकता पहुंच जाता है और आप सबसे पहले हमारी वीडियो देख पाते हैं। तो चलिए चलते हैं जल्दी से, ज़्यादा टाइम ज़ाया ना करते हो चलते हैं वीडियो के टॉपिक की तरफ। छोटी सी शॉर्ट वीडियो बनाएंगे और जिसमें कि छोटी वीडियो और जानकारी बेहद ज़्यादा, तो ये ऐसी वीडियो रहेगी। वीडियो को लास्ट तक देखना, स्किप बिल्कुल भी ना करें। स्किप करेंगे तो आपको जो जानकारी है वो आपको मिस हो जाएगी। स्टार्ट करते हैं मंडे से। मंडे को गाइस आपको क्या देना है मैं आपको पहले बता दूं कि गर्मियों में तो आप खाली जो कंगनी सीड दे रहे होंगे, लेकिन गाइस आप क्या करना है, आपको जिन भी भाई जो भी भाई कंगनी देते हो वो अपने जो कंगनी के अंदर बाजरा होता है वो मिलाना स्टार्ट कर दे, यानी कि बाजरे को उसके अंदर मिक्स करना स्टार्ट कर दें। ठीक है, सनफ्लावर सनफ्लावर सीड मिल जाए तो वो भी डाल दीजिए। बहुत से लोग बोलते हैं कि हमारे जो Budgies हैं वो सनफ्लावर सीड नहीं पकड़ते हैं, तो कोई बात नहीं, आप डाल दीजिए धीरे धीरे। आज नहीं पकड़ेंगे, दो दिन नहीं पकड़ेंगे तो वो नेक्स्ट चार पाँच दिन में वो सीख जाते हैं उसे पकड़ना। ठीक है, तो वही है कि क्योंकि बाजरे की जो तासीर होती है वो गर्म होती है, ठीक है, और जो आपका सनफ्लावर सीड होता है उसकी तासीर गर्म होती है। कुसुम दाना अगर मिल जाए आपको वो डाल सकते हैं आप, ठीक है। अगर आपके पास Lovebird है, Lovebird Cocktail वगैरह है, और बाकी जो बड़े परिंदे हैं वो तो जो ये मिक्स वाला सीड है इसको बड़े ही शौक से खाते हैं, ठीक है। बड़े परिंदों के लिए आप मूंगफली वगैरह वो आप आ, आप रख सकते हैं उसमें, ठीक है, तो वो भी बहुत शौक से खाते हैं उसे। लेकिन Budgies है वो मूंगफली वगैरह है वो नहीं खाते हैं, ठीक है। सनफ्लावर सीड को ही बहुत कम पकड़ते हैं, लेकिन Cocktail Lovebird है वो आपके जो उसको मिक्स सीड को आसानी से पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो आपको मंडे हो गया आपका, मंडे को आपको देना है seedmix है, जो मैंने आपको बता दिया है वो आपको seedmix देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, ट्यूसडे यानी कि मंगलवार, मंगलवार को आपको देने हैं बॉयल राइस, जो कि देखिए आप सामने वीडियो में देख रहे होंगे जो हमारे Budgies हैं वो बॉयल राइस बड़े ज़बरदस्त तरीके से खा रहे हैं, ठीक है, बड़े शौक से खाते हैं। लोग बोलते हैं कि यार हमारे तो खाते नहीं है, लेकिन देखिए आपके सामने साक्षात प्रमाण है आपके सामने कि जो मेरे Budgies हैं कितने सारे झुंड में एक साथ जो बॉयल राइस है उसका जो है इंजॉय कर रहे हैं खाने में के साथ, बहुत शौक से खाते हैं। तो ये हो गया आपको ट्यूसडे यानी मंगलवार को आपको देना है बॉयल राइस। एक बात का आपको सख्त ध्यान रखना है, उतना ही आप दें जितने आपके Budgies चार से पाँच घंटे के अंदर, सर्दियों का टाइम है, चार से पाँच घंटे के अंदर ख़त्म कर दें, ठीक है। ज़्यादा लंबे टाइम तक आपको जो सॉफ्ट फूड है वो आपके जो Budgies के केज के अंदर नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने सुबह रखा और वो शाम तक भी चल रहा है और नेक्स्ट डे भी चल रहा है, उसके अंदर बैक्टीरिया हो जाते हैं पैदा, और जिसके कारण जो बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं जिससे हमारे Budgies बीमार पड़ जाते हैं। तो ये भी मुख्य कारण होता है बीमार होने का। मंगलवार हो गया, अब आएगा बुधवार, ठीक है, यानी वेनसडे। आपको बुधवार को आपको क्या करना है, आपको देना है दोबारा से seedmix। Seedmix मेरे कहने का मतलब यह है कि आप seedmix आपको सातों दिन देना है, समझ रहे हैं आप। जो आप डाइट, जो दूसरी एक्स्ट्रा डाइट है वो आपको एक्सचेंज करनी है, लेकिन जो सीड है वो आपको सातों जो आ, सात दिन आपको आपके केस के अंदर चौबीस घंटे आपको ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपकी जो केज या कॉलोनी है उसके अंदर जो seedmix है वो रखा रहना चाहिए, ठीक है। आ, और आपको क्या करना है, यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो नेक्स्ट डे आपको कोई भी सॉफ्ट फूड नहीं देना है, ठीक है। उससे क्या होता है, लोग क्या कहते हैं कि भाई हमारे Budgies को लूज मोशन लग रहे हैं। मैं उनसे पूछता हूं कि भाई आप डाइट में क्या दे रहे हो, तो बताते हैं भाई कल मैंने आ, कल मैंने आ, राइस दिए थे, फिर मैंने आ, और, और दूसरा सॉफ्ट फूड दे दिया, उसके बाद फिर सॉफ्ट फूड दे दिया, फिर पालक दे दिया, वो दे दिया। तो गाइज अगर कंटिन्यू आप उसे इतना सारा सॉफ्ट फूड देंगे तो उसको लूज मोशन लगने लाजमी है, उसको लूज मोशन लगेंगे लगेंगे, ठीक है। तो आपको एक दिन स्किप कर देना है। नेक्स्ट डे यानी कि वीरवार को, ठीक है, आपको वीरवार को आपको देना है। रोटी होती है जो कि आपके घरों में भी शाम को जो रोटी बचती होगी, ठीक है, उसको क्या करना है आपको, सर्दी का मौसम है, गर्म पानी में उसे भिगो लीजिए। ज़्यादा नहीं, आपको पाँच से सात मिनट आपको वो पानी में भिगोना है। पाँच सात मिनट होने के बाद उस पानी को बिल्कुल निचोड़ लेना है, ठीक है। फिर आप रोटी को अपने budgies के केज में रखिए, बड़े शौक से, बड़े शौक से उसे वो खाते हैं, ठीक है। और उसके बाद फिर आपको क्या करना है, शुक्रवार, शुक्रवार को आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं देना है, ठीक है। खाली आपको seedmix आपको देना है। ध्यान रखना, कंटिन्यू seedmix कोई ना दे, फिर आप, फिर आपके जो budgies हैं उनको लूज मोशन लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। शुक्रवार को आपको खाली seedmix आपको देना है। उसके बाद क्या करना है आपको, यानी कि शनिवार का दिन आ गया, शनिवार को आपको क्या करना है, कोई भी आप जैसे कि गंदम हो गया, गंदम चलेगा, यानी कि जो अनाज बोलते हैं हमारे इंडिया के अंदर उसको गेहूं बोलते हैं, अनाज बोलते हैं, ठीक है। लेकिन पाकिस्तान में उसको क्या बोलते हैं, गंदम, जिसको आटा हम जिसकी रोटी खाते हैं, ठीक है। उसको क्या करना है आपको, चौबीस घंटे आपको उसको पानी में भिगो के रखना है। चौबीस घंटे में क्या होगा, जो वो जो जो दाना है उसका वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा, यानी कि दुधियल टाइप में उसका हो जाएगा। आपको ऐसे ही नहीं देने हैं, आपको क्या करना है, पाँच मिनट कम से कम आपको पाँच ना तो दो मिनट आपको जो उसका जो जो वो गर्म पानी लेके गर्म पानी के अंदर उसको आपको उबालना है। उससे क्या होगा, जो उसकी तासीर ठंडी होती है वो तासीर उसके गर्म हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद आप अपने budgies को देंगे तो वो बड़े ही शौक से खाएंगे, ठीक है। उसके बाद आप नेक्स्ट डे, नेक्स्ट डे यानी कि संडे वाले दिन आप जो एग फूड ट्राई करा सकते हैं, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत दे सकते हैं, ठीक है, क्योंकि एग फूड के अंदर कैल्शियम वगैरह होता है। और बीच में आप कभी किसी चीज़ को स्किप करा के, किसी चीज़ को आप छोड़ के आप क्या करना है, वो पालक मेथी आपको ज़रूर देना है। वीक में एक या दो बार आपको पालक मेथी आपको देना है, ग्रीन फूड, क्योंकि गर्मियों में तो हम पालक वगैरह नहीं देते हैं, ठीक है, क्योंकि लूज मोशन बहुत ज़्यादा लगने के चांस होते हैं पालक से, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म होता है, ठीक है। इसके अंदर आ, फाइबर फाइबर वगैरह इसके अंदर काफ़ी होता है, कार्बोहाइड्रेट वगैरह होता है, ठीक है। विटामिन भी बहुत अच्छी अच्छी होती हैं, तो आप इसे पालक मेथी वगैरह है वो आपको दे सकते हैं बड़े शौक से। ग्रीन फूड तो गाइस इतने शौक से खाते हैं, इतने शौक से खाते हैं, ज़बरदस्त शौक से खाते हैं आपको, ठीक है। बीच बीच में आपको जो तुलसी का जो पत्ते हैं वो आपको देते रहना है। नीम वगैरह है वो आप कंटिन्यू करिए, क्योंकि अभी वायरस गया नहीं है, अभी फैला हुआ है वायरस। आपके परिंदों की सेफ्टी के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, आपको जो आ, जो बताया है नीम वगैरह है वो आपको देते रहना है। एंटीबायोटिक का कोर्स आप कंटिन्यू कराते रहिए, ठीक है। चाहे तो आप वीक में तीन दिन या चार दिन तो आपको कराना ही कराना है, चाहे आप एक दिन छोड़ के कराएं, कंटिन्यू कराएं, ठीक है। फिलहाल के लिए आप एंटीबायोटिक कोर्स कराते रहिए। बहुत से लोग पूछते हैं कि गाय भा, भाई भाई हमारे कॉलोनी या केस के अंदर बच्चे हैं, क्या हम एंटीबायोटिक दे सकते हैं? बिल्कुल दे सकते हैं भाई, बिल्कुल श्योरली दे सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। एंटीबायोटिक है वही है जो मैंने आपको वीडियो में बता रखी है। कोई भी एंटीबायोटिक खरीदें वही खरीदें किसी भी मेडिकल स्टोर से, जो कि हम अपने खुद के बच्चों को देते हैं, ठीक है। सिरप टाइप में होता है, कोई भी बड़े आदमी वाली जो मेडिसिन है वो ना खरीदें, बच्चों वाली ही, क्योंकि इनके ऊपर वही काम करती है। देने का तरीका वही है, पानी वगैरह में घूम मिला के देते हैं, एक लीटर पानी में चार से पाँच एम एल जो है उसका देने का क्वांटिटी होता है, ठीक है। और हो सकता है तो आप, आप सॉफ्ट फूड के ऊपर भी उसको जो मेडिसिन वगैरह है उसको जो सिरप है उसको डाल के दे सकते हैं, ठीक है। ये मेरा कुछ एक शेड्यूल था वीक का कि हमको किस दिन हमको क्या देना है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि गाइज़ आपको मेरे द्वारा बनाई गई वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो आप छोटा सा लाइक करना, अपने भाई को सपोर्ट करना। और धीरे धीरे हमारी जो टू फैमिली है उन्होंने टेन जो टेन के हैं वो क्रॉस कर लिए हैं, इलेवन के के करीब पहुंच रहे हैं, ठीक है। जल्दी से भाई के आपको सब्सक्राइबर ट्वेंटी के आपको करवाने हैं, ठीक है। आप तो बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा, आपके लिए तहे दिल से धन्यवाद। तो आपका भाई भारत ऐसे ही मेहनत करता रहेगा, आपके लिए ऐसे ही कंटेंट आता रहेगा। आपके पास भी कोई अगर कंटेंट है आप मेरे को कमेंट्स करें, ठीक है, व्हाट्सएप करें कि भाई इस टॉपिक पे आप वीडियो बना दीजिए, मैं ज़रूर उस टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा। तो गाइज़ मिलते हैं आपको नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, बाय फ्रेंड्स। अपना ख्याल रखें, अपने बर्ड्स का ख्याल रखें। Bye bye friends.